हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Chapter 3 Matrices का एग्जांपल नंबर 22 देखते हैं क्या है। Express the matrix B equal to this as the sum of symmetric and a skew symmetric matrix. यहाँ पे हमें एक बी मैट्रिक्स दे रखी है, इसको हमें सम ऑफ सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स दिखाना है। उसके लिए हमें क्या करना होता है बच्चों, दो मैट्रिक्स बनानी होती हैं, पी मैट्रिक्स और क्यू मैट्रिक्स। यहाँ पे कुछ और भी ले सकते हैं आप वैल्यू, जो भी आपका दिल करे। ये किसके इक्वल होता है, half of B plus B dash, जो भी ये मैट्रिक्स दे रखी है half of B plus B dash, और क्यू मैट्रिक्स बनाएंगे वो half of B minus B dash से। ये दो रिजल्ट होते हैं हमारे सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक के लिए। तो हमें यहाँ पे बी ट्रांसपोज की जरूरत होगी, बी ट्रांसपोज निकाल लो। बी मैट्रिक्स दे रखी है, बी ट्रांसपोज क्या हो जाएगी, यहाँ पे जो रोज है उनकी कॉलम बना लो। तो ये क्या हो गया, two minus two minus four minus one three और फोर, फिर ये वन माइनस टू और माइनस थ्री। बी डैश की वैल्यू आ गई या नहीं आ गई, ठीक है। अब हमें सबसे पहले पी की वैल्यू निकालनी है। पी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, half of B plus B dash. तो यहां पे क्या आ गया मेरे पास, हाफ ऑफ बी मैट्रिक्स क्या है, two minus two minus four minus one three four one minus two minus three. इसमें हमें क्या करना है, बी ट्रांसपोज को ऐड करना है। बी ट्रांसपोज ये रहा, two minus one one minus two three और minus two minus four four और माइनस थ्री। इन दोनों को ऐड करेंगे, टू से डिवाइड कर लेंगे, बस ये काम करना है हमें। तो यहाँ पे टू और टू क्या हो गया, फोर, फोर को टू से डिवाइड किया तो बच्चों टू आ गया। माइनस टू और माइनस वन क्या हो गया, माइनस का थ्री, माइनस थ्री को टू से डिवाइड किया तो माइनस का थ्री बाई टू आ गया। फिर minus four plus one minus three by two हो गया ये भी। माइनस टू और वन क्या हो गया, माइनस का थ्री बाई टू कर लेंगे। फिर थ्री और थ्री सिक्स को टू से डिवाइड किया थ्री, फोर माइनस टू टू को टू से डिवाइड किया वन, वन और माइनस फोर माइनस का थ्री बाई टू, ये वन हो जाएगा और ये माइनस थ्री हो गया। हमारे पास ये आ गया सम ऑफ सिमेट्रिक मैट्रिक्स। अब ऐसे ही हमें sum of skew symmetric matrix निकालना है तो क्यू इज इक्वल टू क्या होगा, one by two B minus B dash कर लेंगे। बस ये डिफरेंस होता है, यही चीज करनी है आपको। बच्चे इस क्वेश्चन में कंफ्यूज रहते हैं, कहीं घबराने की जरूरत नहीं है। जो भी मैट्रिक्स दे रखी हो उसका ट्रांसपोज निकाल लो, उसका सम का हाफ और डिफरेंस का हाफ, वो क्या होता है, सम का हाफ हमारा सिमेट्रिक मैट्रिक्स शो करता है और डिफरेंस का हाफ हमारा स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स को शो करता है। तो यहां पे क्या हो गया, one by two of zero minus one minus five one zero six five minus six और जीरो, माइनस कर लेंगे यहां पे ये तो सीधा रिजल्ट लिख दिया मैंने यहाँ पे जो आ रहा है, ठीक है, ये आ गया, मतलब इस तरीके से कर लेंगे, डिफरेंस आ जाएगा। तो ये किसके इक्वल आ जाएगा हमारा, टू से डिवाइड करेंगे, सीधा डिफरेंस लिख दिया मैंने इनका, इसका और इसका, टू का टू माइनस जीरो हो गया, माइनस टू माइनस वन ये आ गया मेरे पास। तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ गई हमारी, जीरो का हाफ करेंगे जीरो, ये माइनस का वन बाय टू, ये माइनस का फाइव बाय टू, फिर वन बाय टू, फिर जीरो बाय टू जीरो हो जाएगा, फिर थ्री, फिर ये क्या आ गया मेरे पास five by two, minus six by two करेंगे तो माइनस थ्री और फिर जीरो। ये आ गया हमारा स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स। क्लियर हो गया। और ये जो आएगा ना हमारा, ये हमेशा देखना, अगर इसका आप ट्रांसपोज निकालोगे, क्यू डैश निकालोगे, क्यू डैश किसके इक्वल आएगा, माइनस ऑफ क्यू के इक्वल आएगा, मतलब इसका अपोजिट करोगे तो माइनस क्यू आ जाएगा। तो ये स्क्यू सिमेट्रिक हो गया, स्क्यू सिमेट्रिक। और ये जो आया है हमारा, इसको आप रो की कॉलम, कॉलम की रो बना लो, ये हमेशा किसके इक्वल आएगा, पी के इक्वल। तो पी डैश जो होगा वो पी के इक्वल होगा। तो ये सिमेट्रिक हो गया, ये स्क्यू सिमेट्रिक हो गया। क्लियर हो गई बात, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कोई भी प्रॉब्लम किसी प्रकार की आती है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज Nexa Classes को सब्सक्राइब कीजिए। इसमें एक चीज और रहेगी छोटी सी, यहाँ पे सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक का सम और निकालना है। तो ये जो पी मैट्रिक्स आई है, पी प्लस क्यू और कर लेंगे, जो ये क्यू आई है, पी मैट्रिक्स आई है, इन दोनों का सम करके भी आप एक मैट्रिक्स बनाएंगे, वो रिजल्ट आपका फाइनल आंसर होगा, क्योंकि सम ऑफ सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक आपको यहां पे फाइंड आउट करना था। क्लियर? ठीक है, thank you students for watching Nexa Classes video.